नमस्कार दोस्तों, nda ka form kaise bharna है, इसमें cook, MTS, LDC, stenographer, draftsman, carpenter, fireman सहित कई प्रकार के यहाँ पे पद निकाले गए हैं। इसमें टेंथ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, male female step by step हम जानेंगे फॉर्म को कैसे भरना है। सबसे पहले इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है, नेशनल डिफेंस एकेडमी, ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे आपको सबसे पहले अपने को क्रिएट न्यू अकाउंट पे यहाँ पे करना होता है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें न्यू क्रिएट अकाउंट को ओपन करना है, फिर हमें एक नया अकाउंट ओपन करके यहाँ पे लॉगिन होना है। तो सबसे पहले देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन फॉर्म हमें ओपन हो चुका है हमारा क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करने के बाद। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, अपना एक नया अकाउंट बनाना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, यहाँ पे फर्स्ट नेम डालना होगा जिस कैंडिडेट का हम अप्लाई करेंगे फॉर्म या खुद का आप अप्लाई कर रहे हैं तो खुद का नाम डालना है। फिर आपको लास्ट नाम डालना है, देख सकते हैं। फिर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है अपनी मार्कशीट के अनुसार, ठीक है। जो भी आपकी मार्कशीट में डेट ऑफ बर्थ है उसको यहाँ पे देख के बिल्कुल तो बिल्कुल सही से हमें यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है अपनी डेट ऑफ बर्थ जो भी हमारी हाई स्कूल की मार्कशीट में। तो देख सकते हैं यहाँ पे ईयर्स को सिलेक्ट करना है, मंथ को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे डे को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो इस प्रकार से हमने डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है। अब हमारा यहाँ पे पूछा जा रहा है मोबाइल नंबर, जो भी आप यहाँ पे रजिस्टर्ड करना चाहते हैं मोबाइल नंबर को उस पर आपको ओटीपी प्राप्त होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर को यहाँ पे इंटर कर लिया है और अपनी ईमेल आईडी को यहाँ पे इंटर कर लिया। ईमेल आईडी वही है दर्ज करें यहाँ पे जिससे हमें ओटीपी प्राप्त हो सके, मोबाइल नंबर और ईमेल, ठीक है। तो इस प्रकार से हमें मोबाइल नंबर और ईमेल को यहाँ पे डालने के बाद एक पासवर्ड को हमें क्रिएट कर लेना है। ऐसा पार्ट पासवर्ड आपको यहाँ पे बनाना है जो मिक्स हो, कम से कम एट करेक्टर का हो, जिसमें आठ यहाँ पे स्पेशल करेक्टर सहित यहाँ पे आठ नंबर का आप यहाँ पे पासवर्ड को क्रिएट कर लेना है। तो चलिए हम यहाँ पे पासवर्ड को अपना डाल लेते हैं। पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पे पासवर्ड डालेंगे, फिर आपको पासवर्ड कंफर्म में आपको वही पासवर्ड डालना है जो आप पासवर्ड में डाल रहे हैं, ठीक है। तो चलिए फटाफट हमने पासवर्ड को यहाँ पे डाल लिया है और कंफर्म पासवर्ड को यहाँ पे भी यही पासवर्ड हमें डाल लेना है। तो इस प्रकार से हमें एक ऐसा पासवर्ड, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बना लेना है जिससे हमें अकाउंट ओपन करने में, लॉगिन करने में आसानी हो सके। तो इस प्रकार से हमें कैप्चा डाल लेना है। यहाँ पे मेल और फीमेल को चूज करने के बाद कैप्चा डालेंगे और रजिस्टर्ड लॉगिन पे हमें क्लिक कर देना है। तो इस प्रकार से देख सकते हैं जो भी हमने यहाँ पे ईमेल और मोबाइल नंबर डाला था, user activation pending please verify OTP के लिए, ठीक है।
तो आपने जो मोबाइल नंबर डाला था उस पर ओटीपी आएगा और जो आपने ईमेल डाला था उस पर आपको ओटीपी प्राप्त होगा। उस ओटीपी को हमें यहाँ पे डाल लेना है। सबसे पहले ईमेल ओटीपी को डालेंगे, फिर जो हमने मोबाइल नंबर डाला है उसको ओटीपी को डालेंगे और यहाँ पे कैप्चा डालने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे जो कैप्चा आपको दिखाई दे रहा है उस कैप्चा को हमें इसमें क्लिक कर देंगे। वेरीफाई करेंगे तो हमारा क्या होगा, यहाँ पे लॉगिन न्यू अकाउंट हो जाएगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमारा क्रिएट अकाउंट हो चुका है, लॉगिन करने के लिए बोला गया है। तो हमें सबसे पहले यहाँ पे आपने जो ईमेल डाली थी उस ईमेल को यहाँ पे डालेंगे, कैप्चा डालेंगे और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लेंगे। तो देख सकते हैं इस प्रकार से आपको इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, वेरीफाई कर देना सभी टिक को, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको ग्रीन टिक हो जाए और यहाँ पे टिक करने के बाद एग्री पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऐड न्यू एप्लीकेशन। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे जिस पोस्ट के लिए हम अप्लाई कर रहे हैं फॉर्म अपने, तो उस पोस्ट को यहाँ पे अब हमें सिलेक्ट करना। यहाँ से हमें पोस्ट को सिलेक्ट करना है जिस पोस्ट में हम फॉर्म को अपने अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ठीक है, तो देख सकते हैं यहाँ पे कारपेंटर है, सिनेमा है, सिविलियन है, मोटर का, कुक का है, ड्राफ्टमैन है, फायरमैन है, लोअर डिवीजन क्लर्क। तो जैसा कि हम एम टी एस में अप्लाई करना चाहते हैं तो हमें यहाँ पे अपना पोस्ट जो है वो एम टी एस का सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। मेल फीमेल को सिलेक्ट कर लेंगे। जो भी आपका कास्ट है, ओ बी सी है, कैटेगरी को यहाँ पे चूज कर सकते हैं, इंडियन है इंडियन देखते हैं। क्वालिफिकेशन आप जिस पोस्ट को सिलेक्ट करेंगे ऑटोमेटिकली यहाँ पे फिलअप हो जाएगा, ठीक है। I agree पे हमें क्लिक कर देना है और न्यू एप्लीकेशन पे हमें क्लिक कर देना है। तो इस प्रकार से हमें जब भी हम न्यू एप्लीकेशन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा फॉर्म जो है देख सकते हैं ओपन होके आ जाएगा। इस पर हमें क्लिक कर देना है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन यानी कि step by step full form को अब यहाँ से हम फिलअप करेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से हमें पर्सनल डिटेल को यहाँ पे सबसे पहले डालना होता है। देख सकते हैं हमारा नाम पहले से यहाँ पे आ चुका है और डेट ऑफ बर्थ पहले सेलेक्ट है और यहाँ पे हमें अपना नाम अपनी मार्कशीट के अनुसार यहाँ पे डालेंगे, फादर नेम डालेंगे, मदर नेम डालेंगे और फ़ोन नंबर देख सकते हैं ऑटोमेटिकली है हमारा, और आधार नंबर को डालेंगे। और यहाँ पे सिलेक्ट मैरिटल स्टेट पूछा जा रहा है, अगर आप मेरिट हैं या अनमेरिट हैं उसको सिलेक्ट करेंगे और आइडेंटिफिकेशन पे डालेंगे। फिर आपको एड्रेस यहाँ पे फिलअप करना होगा, ठीक है। स्टेट को यहाँ पे फिलअप सेलेक्ट करेंगे, फिर आपको अपना एड्रेस यहाँ पे फिलअप कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये एड्रेस को हमने फिलअप कर लिया है इस प्रकार से, और आपका सेम एड्रेस है, सेम एड्रेस पे क्लिक करेंगे और फिर देख सकते हैं यहाँ पे आप ई डब्ल्यू से जो भी आपका कास्ट है उस कास्ट को यहाँ पे सबसे पहले हमें लिख लेना है, ठीक है। तो इस कास्ट को लिखने के बाद देख सकते हैं आपको यहाँ पे डॉट, यहाँ पे सेव ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर सेव कर देना है। तो ये हमारा स्टेप कंप्लीट हो चुका है। अब हमें सबसे पहले क्वालिफिकेशन को भरना है। तो जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं क्वालिफिकेशन आपका टेंथ है तो टेंथ भर सकते हैं, अदरवाइज आपके कोई क्वालिफिकेशन है तो उसको भी भर सकते हैं। तो देख सकते हैं हमने यहाँ पे अपनी क्वालिफिकेशन को यहाँ पे फिलअप कर लिया है।
क्वालिफिकेशन को फिलअप करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं तीन आपको ऑप्शंस ऊपर की ओर दिखाई दे रहे होंगे। तो यहाँ पे सेव के ऑप्शंस पे हमें क्लिक कर देना है, तो ये हमारा डाटा सेव हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हैं अदर डिटेल्स को हमें भरना है। अदर डिटेल में कैंडिडेट वही यहाँ पे भरना होगा जो आपका कास्ट है, ठीक है। तो कास्ट सर्टिफिकेट को आपको निकाल के रख लेना है, चाहे वो एससी हो कैंडिडेट, ओबीसी हो, डी ई डब्ल्यू से सामान्य हो, ठीक है। तो सभी को यहाँ पे अदर क्वालिफिकेशन में कास्ट डेट को इस प्रकार से भरना है और इसको सेव कर देना है। तो इस प्रकार से देख सकते हैं ये हमारा डिटेल सेव हो चुका है। अब हमें यहाँ पे अपलोड डॉक्यूमेंट पे यहाँ पे हमें अपने डॉक्यूमेंट को यहाँ पे सेव करना है। तो देख सकते हैं ऑलरेडी मैंने पहले सारे डॉक्यूमेंट को फाइल जो है एक साइज में बना रखा है। तो फाइल साइज को बना लेना है अपने आप को और फिर आपको अपने डॉक्यूमेंट इस प्रकार से अपडेट करते जाना है और लास्ट में आप सेव ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, फिर आपने form को सबमिट कर देना। इस प्रकार से आपका form अप्लाई।